एक समय की बात है, एक गाउं में बहुत बड़ा पुराना बड़ा सा घर था, पूरे गाउं में वे घर भूतिया खंड़र के नाम से जाना जाता था, कोई भी गाउं वाला उसके आगे से निकलने में बहुत डरता था, आधी रात होते ही उस घर से डरावनी डरावनी आवाजे आने लगती थी, एक दिन रमेश नाम का लड़का शहर से अपनी भाई के घर गाउं आता है, रमेश वहां से गुजर रहा होता है, अरे रमेश, कहां जा रहा है, जरा बात तो सुन, मैं इतने बड़े घर में अकेली रहती हूं, तुम आ जाओ, हम मिलकर रहेंगे, बहुत मजा आएगा, अरे नहीं, ये तो चुड़ेल है, ये यहां कैसे आ गई, भागो रहे भागो, हाई मबी बचा लो, अरे रुक, जाता कहां है, मैं बहुत दिन से भूकी हूं, अरे मर गया, अरे मर गया, बचाओ, कोई तो बचाओ, फिर वो जल्दी जल्दी अपने भाई के घर की और भाग जाता है, अरे भाई दर्वाजा खोलो, महेश भाई, दर्वाजा खोलो, जल्दी, अरे भाई कौन है इतनी रात को जो दर्वाजा फीट रहा है जाओ कविता जरूर तुम्हारा भाई होगा वो ही बेस में आ जाता है अजी क्या कहा आपने मेरे भाई के बारे में जरा अपनी आखों का इलाज करवाओ ये मेरा नहीं आपके भाई साहब पधारे हैं बड़े आए अरे पागा लौरत वो शहर्द से बहुत सारी सोने की गिन्निया लाया है ताकि यहां मेरे पास सम्हाल कर रख सके क्या कह रहे हूं जी तो ऐसा बोलू ना कि लक्षमी जी पधारी है मैं अभी आई लक्षमी जी फिर वो दर्वाजा खोलती है तो रमेश दरा हुआ खड़ा होता है अरे भीया आपका गाउँ तो बहुत डरावना है यहां आते ही ऐसा स्वागत होता है क्या पर हुआ क्या इतने घबराए हुए क्यों हूँ क्या बताओ भीया यहां भूतों का वास है क्या मैं तो घर की और ही आ रहा था लेकिन जिस रास्ते से आ रहा था वहां पर एक बड़ा सा घर था और जैसे ही मैं उसके आगे से निकलने लगा वहां मुझे चुडल दिखाई दी वो मुझे बुलाने लगी क्या कह रहे हो भाई तुम्हें वहां से नहीं आना चाहिए था वहां से जो भी निकलता है वो गायब हो जाता है नहीं नहीं भाईया मैं वहां रुका ही नहीं जैसे ही चुडल दिखी मैं तो वहां से 921 हो लिया अब सब ठीक है तुम घबराओ नहीं हम कल ही जाकर इन गिन्यों को किसी सुरक्षित जगह पर दबा देंगे फिर अगले दिन सुभे होने पर चलिए अब इन सारी सोने की गिन्यों को सही जगह ठिकाना लगा दे जहां ये सुरक्षित रहे फिर दोनों भाई उन सारी गिन्यों को लेकर घर से निकल जाते हैं देखो भाई रास्ते में वहीं खंडहर आएगा तुम डरना मत और चौकनने रहना जहां हमें जाना है वो रास्ता वहीं से होकर आता है और कोई दूसरा रास्ता नहीं है नहीं भीया मैं नहीं जाओंगा भाई कुछ नहीं होगा अगर ऐसा कुछ हुआ भी तो मैं हूँ ना तुझे कुछ नहीं होने दूगा फिर इतना बोल कर दोनों भाई निकल जाते हैं और जब वह खंडर आता है तो दोनों बहुत डर चाते हैं वहाँ बहुत अजीब अजीब सी आवाजे आने लगती है भाईया मुझे तो डर लग रहा है कान हा तुम दोना अब तुम दोनों नहीं बचोगे भाईया अब हम क्या करेंगे ये चुड़ल तो हमारे सामने ही खड़ी है तुम डरू मत मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूगा तुम मेरे पीछे आजाओ फिर चुड़ल महेश को अपने मुँ में निगर लेती है भाईया नहीं भागो यह ऐसे नहीं तो ये चुड़ल मुझे भी खा जाएगी मुझे किसी की मदद लेकर आना होगा फिर वो भाग कर वापिस गाऊं जाता है भावी, भावी दरवाज़ा खुलिए, दरवाज़ा खुलिए भावी अरे रमेश तुम वापिस भी आ गए, तुम्हारे भाईया कहा है नहीं भाभी, बहुत बड़ी गडबड हो गई, वो खंड हैर वाली चुडल भाईया को साबुत ही निगल गई क्या, ये तुम क्या कह रहे हो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता भावी मैं सच कह रहा हूँ मेरे सामने ही वो चुडैल भाईया को निगल गई मैं किसी तरह भाग आया ताकि मदद लेकर आज सकूँ फिर कवीता घर के अंदर जाती है और सोचने लगती है कि अब क्या करें इतने में रमेश कुछ गाउवालों को भी एकठा कर लेता है फिर कवीता रमेश और सब गाउवाले उसी खंड़र के पास जाते है अरी ओ चुडैल बाहर निकल मेरे पती को खा गई हिम्मत है तो बाहर निकल अरे भावी आपको डर नहीं लगता क्या देवर जी डर तो लगता है लेकिन अपने पती को बचाने के लिए मुझे अपनी जान की कोई परवा नहीं है इतने मिच्चुडै वहाँ आ जाती है सब गाउवाले बहुत दर जाते है आई मम्मे माचालो अब ही तो मेरी शादी भी नहीं हुई अरे कमिता मेहन आपके तो पतीत के पेट में है आप भी अंदर चली जाओ दोनों साथ मैं खुशी खुशी अंदर रहना मज़े करना मैं मरना नहीं चाहता बाबी जी नमस्ते मैं जा रहा हूँ ये तो बहुत खतरनाक दिखती है भागो रह यहां से अपनी जान बचाओ वेकार मेहन के चाहता गए दर पोक कहीं का चल भाग यहां से फिर सब गाउवाले दर के मारे वहां से भाग जाते हैं अरे रुगो डर पोक गाउवालो कहा भाग रहे हो ए चुडैल उन्हें छोड़ इधर देख मैं यहीं खड़ी हूँ मैं तुझसे नहीं डरती समझी ना तूने मेरे पती को निगल लिया मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी अरे भवी यह क्या कर रही हो हाराम से बादचित करके भी तो मामला निप्टाए जा सकता है तू वही है ना जो कल यहां से बच कर भाग गया था उसे छोड़ पहले मुझे खा के तो दिखा जरा तेवर जी आप दूर हट जाए फिर रमेश एक पेड़ के पीछे छिप जात दर क्यों रही है फिर उस छुड़ेल को बहुत गुसा आजाता है और वो कवीता को भी मूमे डाल कर निगल जाती है